नमस्कार किसान भाइयों, इन दिनों गन्ने की फसल के अंदर top borer, black thrips और पोका बोइंग, इन तीनों रोगों ने बहुत ज़्यादा अटैकिंग मोड में हमारी फसलों पर हमला किया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यह है black thrips के कारण और top borer की तितलियां आप यहां पे देख पाएंगे, चूँकि अब ये अंडे देंगी, लार्वा बनेगा और फिर हमारी जो गन्ने की फसल को ये क्षतिग्रस्त करते हैं। साथ ही में पोका बोइंग की भी शुरुआत इस फसल के अंदर हो चुकी है। तो आज हम आपको एक ऐसा स्प्रे बताने वाले हैं जिससे आप top borer, black thrips और पोका बोइंग तीनों पर बहुत ही अच्छा कंट्रोल कर पाएंगे और फिर आप अपनी फसल को अच्छे से लहलाते हुए देखेंगे और फिर आपको उत्पादन भी अच्छा मिल जाएगा। दोस्तों, यदि इन रोगों में से आपने कोई एक पे भी कंट्रोल नहीं किया तो फिर आपकी फसल का उत्पादन 50% रुक सकता है या फिर 40% रुक सकता है और कई बार होता यह है कि ये बहुत ज़्यादा रुक जाता है। एक और रोग इस के अंदर मुझे दिखाई दिया, आप देख पाएंगे एक कंडौआ रोग होता है, फंगस के कारण आता है। तो दोस्तों, जैसे कि पोका बोइंग भी फंगल इन्फेक्शन के कारण होता है और ये कंडौआ रोग भी फंगल इन्फेक्शन के कारण होता है। तो जो मैं बताने वाला हूँ दवाई, उससे ये सारी चीज़ें एक साथ कंट्रोल हो जाएंगी। तो सबसे पहले तो आप अपनी फसल के अनुरूप यदि तीनों रोग हों या चारों हों तो वो नोट कर लीजिए, या फिर कोई एक हो तो उसमें भी वही स्प्रे कार्य करने वाला है। सबसे पहले आपको लेना है जिसके अंदर लैम्डा साइलोथ्रिन प्लस थायोमेथोक्सम वाला टेक्निकल हो। दोस्तों, मैं आपको आसान भाषा में बता दूं कि एग्रो स्टार के पास किल एक्स के नाम से ये आता है, 200 सौ एम एल की पैकेजिंग होती है या फिर 100 एम एल की पैकेजिंग होती है और एक एकड़ या फिर पाँच बीघे के लिए आपको 100 एम एल पर्याप्त है। साथ में आप लेंगे मैनकोजेब प्लस कार्बेंडाजिम युक्त कोई पाउडर, जैसा कि एग्रो स्टार के पास आता है मैंडोज, यूपीएल के पास में होता है साफ। और तीसरी चीज़ जो आपको लेनी है, इमामेक्टिन बेंजोएट ले लेनी है या आप उसे ना भी ले सकते हैं। और एक लेना है आपको कोई ग्रोथ प्रमोटर, जैसे कि स्टेलर आता है जिसके अंदर point zero zero one percent gibberellic acid होता है या फिर कोई ह्यूमिक एसिड बेस्ड कोई भी चीज़ हो सकती है। तो आप ये तीन दवाई, जिसमें लैम्डा साइलोथ्रिन प्लस थायोमेथोक्सम, दूसरा कार्बेंडाजिम मैन को ये जेब युक्त कोई पाउडर, तीसरा ग्रोथ प्रमोटर। दोस्तों, इन सभी चीज़ों को आप एक साथ मिला करके स्प्रे डलवा दीजिए बड़े वाले पंप से, तो आपको देखने में आएगा कि जो पाउडर है वो फंगल इन्फेक्शन को रोकता है, तो जिससे पोका बोइंग प्लस कंडोवा रोग रुकेंगे। जो लैम्डा साइलोथ्रिन है और प्लस थायोमेथोक्सम है, उससे आपकी तितली मरेगी, लार्वा मरेगा, अंडे टूटेंगे, तो उससे आप top borer पर कंट्रोल कर पाएंगे। और जो black thrips है उसके कीड़े को भी यही टेक्निकल मार देता है बहुत ही आसानी से। और दोस्तों, इन रोगों के कारण जो आपकी फसल ग्रोथ से रुकी थी उसमें स्टेलर बहुत अच्छा काम करेगा और स्टेलर आपकी फसल को वापस ग्रोथ पर ले आएगा। तो आप बिल्कुल भी देरी ना करें, क्योंकि दोस्तों यही समय होता है जब बरसात का मौसम होता है, जुलाई प्रारंभ होती है, तो ये जो एक या डेढ़ मंथ है, इसमें गन्ना बहुत तेज़ी से विकास करता है और फिर इसकी मोटाई और लंबाई इन्हीं मंथ में ज़्यादा बढ़ती है। और ऐसे में यदि आपकी फसल के अंदर रोग आ जाए तो जो ग्रोथ थी वो नहीं हो पाती है या गन्ना जो विकास करना चाहिए था वो नहीं कर पाता है। तो आप इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। अगर आपने ये सभी कंट्रोल कर लिए तो मान के चलिए कि आपकी गन्ने की फसल 80 क्विंटल 90 क्विंटल प्रति बीघे की दर से आपको उत्पादन देने में सक्षम होती है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, खरपतवार को बिल्कुल कंट्रोल किया गया है इस खेत के अंदर। और एक बात और मैं ऐड करना चाहूँगा कि जिस प्रकार से इस मेंढे के अंदर लगभग एक, दो, तीन, चार, पाँच या छः छः कल्ले हैं, अगर हम इसमें पोषक तत्वों की कमी रख देते हैं तो इसमें दो या चार ही चलते हैं। तो अपने खेत के अंदर या अपनी फसल के अंदर पोषक तत्वों की कमी ना होने दें और प्लस ऊपर जो रोग आए हुए हैं उन्हें ना आने दें, तो निश्चित ही आपको बहुत अच्छा उत्पादन इस बार आपकी गन्ने की फसल देगी। तो दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में बता सकते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहें तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, हमारे चैनल पर मेंबरशिप भी खुली हुई है, आप उसे भी ले सकते हैं या हमारा धन्यवाद करने के लिए सुपर थैंक्स भी ले सकते हैं। तो जैसा आपको उचित लगे आप वैसा हमारा सहयोग कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में केवल दी गई जानकारी इतनी ही। मिलेंगे फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।